नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम के तहत जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएँ मात्र 48 घंटे में उपलब्ध कराई जाती है। इसके बारे में अच्छी तरह से हम सभी को जानकारी रखनी चाहिए तथा जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएँ के लिए लोक सूचना पदाधिकारी को 48 घंटे में सूचना उपलब्ध करवाने के लिए भी अनुरोध किया जा सकता है और 48 घंटे में सूचना उपलब्ध भी कराई जा सकती है। चलिए, किस प्रकार 48 घंटे में मुझे सूचना उपलब्ध कराई गई है यह आप लोग देखेंगे। मैंने बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग में जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएँ हेतु अपनी माँ के नाम से एक आवेदन प्रेषित किया था, जिसमें मुझे मात्र 48 घंटे में सूचना उपलब्ध करा दी गई है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए, यह बिहार मानवाधिकार आयोग का मुझे पत्र मिला है, जिसके द्वारा मुझे सूचना प्राप्त करवाई गई है। आप लोग देखें, 27/9/2022 को यह उपलब्ध कराया गया है। प्रपत्र गृह द्वारा सूचना, लोक सूचना पदाधिकारी, बिहार मानवाधिकार आयोग, पटना। यह मेरी माँ का नाम है, पूरा पता है। मैंने यह आवेदन 20 तारीख को लिखा था और यह कार्यालय में 22 तारीख को जमा हुआ था, जिसमें मुझे मेरी माँ के नाम से आईडी संख्या इतना 23/9/2022 मिला था। चूँकि 23 तारीख शुक्रवार था और शनिवार और रविवार 24-25 शनिवार और रविवार हो गया है, इसलिए मुझे 24-25 को छोड़कर 26-27, न 26 और 27 तक में 48 घंटा हो गया था, इसलिए मुझे 27 दिनांक पत्रांक के द्वारा यह सूचना उपलब्ध करवाई गई है। यह सूचना जो मैंने अपने वाद संख्या इतना से संबंधित सूचनाएँ की जानकारी के लिए प्रेषित की थी, तो यह मुझे 48 घंटे में ही उपलब्ध करा दी गई है। इस प्रकार यदि आप लोगों को भी जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएँ चाहिए और आपको शीघ्र ही उपलब्ध कराने का अनुरोध करें और इस प्रकार हम लोगों को जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएँ rti act 2005 के तहत 48 घंटे में उपलब्ध करा दी जाती है और करवाने का नियम भी है। देखें, मैंने यह नोटिस का ही प्रतिलिपि मांगा था, चूँकि यह डाक द्वारा मुझे उपलब्ध नहीं हुआ था, इसलिए मैंने मानवाधिकार आयोग से अपने वाद संख्या में सुनवाई हेतु उप-, उपस्थित होने के लिए ही इस नोटिस की ही प्रमाणित प्रतिलिपि की मांग की थी, जो मुझे 48 घंटे में मानवाधिकार आयोग के द्वारा उपलब्ध करा दी गई है। आप लोग भी इस तरह rti लगाकर suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत मानवाधिकार आयोग या किसी भी आयोग या किसी भी पीआईओ को, जन सूचना पदाधिकारी को, लोक सूचना पदाधिकारी को rti लगाएं और उससे शीघ्र सूचना उपलब्ध कराने का अनुरोध करें। जय हिंद।